एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे इंडिया चाइना रिलेशन। क्यों हम इसको डिस्कस कर रहे हैं? Recently fifth May 2020 and ninth May 2020 LAC पे, LAC which is boundary between India and China, वहाँ पे इंडिया और चाइना चाइनीज फोर्सेस के बीच में एक स्टैंड ऑफ हुआ था fifth May 2020 in Ladakh region and ninth May 2020 north Sikkim region. So ये पूरा इशू क्या है, इंडिया चाइना का प्रेजेंट रिलेशन क्या है और फ्यूचर प्रोस्पेक्ट देखेंगे। Recent stand off line of actual control पे क्या था, इंडिया चाइना के बॉर्डर को डिस्कस करेंगे। Indo Tibetan border force India और चाइना के बॉर्डर को मैन करता है, तो वो क्या है, कब फॉर्मेशन हुआ, उसका फंक्शन क्या है, क्यों ये स्टैंड ऑफ हुआ है और इसका टाइमिंग गलत है, क्योंकि अभी कंट्री को कंसंट्रेट करना चाहिए अपने डोमेस्टिक चैलेंजेस पे, क्यों ये स्टैंड ऑफ अकर हुआ, इंडिया चाइना के बीच में कंसर्न क्या है, Common क्या है, Conflict क्या है और उसका इम्प्लीकेशन क्या है। ऐसा कहा जाता है कि India and China can compete with each other और can cooperate with each other, but अगर वो कॉपरेट करेंगे तो then they will be very formidable force, but if they are in conflict with each other दोनों को नुकसान होगा। एंड कैसे इस Conflict का Resolution निकाल सकते। Now recent event क्या हुआ है, फिफ्थ मई 2020 को लद्दाख के अंदर पैंगोंग लेक है, 135 किलोमीटर का लेक है जिसका 45 किलोमीटर इंडियन साइड है, रेस्ट 90 किलोमीटर चाइनीज साइड है। ये लेक काफ़ी फेमस हुआ था because एक मूवी आई थी थ्री इडियट्स और उसका क्लाइमेक्स यहाँ पे शूट हुआ था। तो यहाँ पे इंडिया एंड चाइनीज फोर्सेस के बीच में स्टैंड ऑफ हुआ था और जिसकी वजह से चाइनीज हेलीकॉप्टर्स लेके यहाँ पे आ गए थे, चाइनीज अपने बोट्स लेके आ गए थे और दो इंडिया के सिक्योरिटी पर्सनल इंजर्ड भी हो गए थे। नाइन्थ मई 2020 को नॉर्थ सिक्किम का नकुला सेक्टर है, ये एक माउंटेन पास है 5 किलोमीटर हाइट पे, वहाँ पे इंडिया और चाइनीज फोर्सेस के बीच में एक स्टैंड ऑफ हुआ था। ये पूरा इशू समझने के लिए आपको जे एंड के के बॉर्डर को समझना पड़ेगा। जम्मू एंड कश्मीर इंडिया का स्टेट है, अगर मैं उसका ऑफिशियल बॉर्डर ड्रॉ करूँ तो ये मैं रेड कलर में ड्रॉ कर रहा हूँ। ये इंडिया का इंटरनेशनल बाउंड्री है, जम्मू एंड कश्मीर और चाइना के साथ हम शेयर करते हैं। ये पूरा रेड वाला मैंने जे एंड के का बॉर्डर बनाया, लेकिन जो ये पोर्शन ब्लू कलर में है, ग्रे कलर में है, वही इंडिया के कंट्रोल में अभी है। और ये एक डैश लाइन आप देख रहे हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल है। इंडिया पाकिस्तान के बीच में बाउंड्री का डिस्प्यूट था, तो हमने लाइन ऑफ कंट्रोल बनाया कि जब तक बाउंड्री का डिस्प्यूट सॉल्व नहीं होता तब तक ये ऑफिशियल बाउंड्री सर्व करेगा। कश्मीर का जो पोर्शन पाकिस्तान ने कैप्चर किया है, इंडिया उसको पीओके कहता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, पाकिस्तान उसको आज़ाद कश्मीर कहता है। तो कश्मीर का ये पोर्शन पाकिस्तान ने कैप्चर कर लिया है। ये वाला रीजन है वो पाकिस्तान ने इंडिया से लेके और फिर चाइना को दे दिया है।
इसको भी इंडिया क्लेम करता है। सियाचिन ग्लेशियर, इसको चाइना, पाकिस्तान एंड इंडिया दोनों क्लेम करते हैं। अक्साई चीन वाला रीजन ये चाइना ने ले लिया है और ये इंडिया इसको क्लेम करता है। और उसके बाद लद्दाख रीजन, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, वहाँ पे इंडिया चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट है। देन सिक्किम के अंदर और अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तो इंडिया एंड चाइना का जो ऑफिशियल बाउंड्री है ये स्टार्ट होता है काराकोरम रेंज इन लद्दाख, जो वेस्टर्न पार्ट है, till Arunachal Pradesh. So Karakoram western part है लद्दाख का एंड अरुणाचल प्रदेश ईस्टर्न पार्ट है। ये इंडिया एंड चाइना के बीच में बाउंड्री है। अरुणाचल प्रदेश में इंडिया एंड चाइना के बीच में बाउंड्री है, उसको मैकमहोन लाइन कहते थे पहले, लेकिन अब उसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहते हैं। मैकमहोन लाइन जब तिब्बत रीजन है, चाइना का पार्ट नहीं था, उसके बीच में ब्रिटिश इंडिया के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था कि मैकमोहन लाइन को हम ऑफिशियल बाउंड्री कंसिडर करेंगे between India and Tibet region, लेकिन चाइना ने कहा कि नहीं, हम इसको नहीं मानने वाले हैं। पैंगोंग लेक और पैंगोंग सो लेक, ये क्या है? 135 किलोमीटर का लेक है, ये बाउंड्री लाइन है बिटवीन इंडिया एंड चाइना, जिसका 90 किलोमीटर टू थर्ड पार्ट चाइना में लाई कर रहा है एंड 45 किलोमीटर वन थर्ड पार्ट इंडिया में लाई कर रहा है। इसका हाइट 4 किलोमीटर 3050 मीटर हाइट पे लोकेटेड है। नॉर्थ सिक्किम के अंदर नकुला सेक्टर है, ये जैसे मैप में आप देखेंगे ये नॉर्थ सिक्किम का पोर्शन है, यहाँ पे नकुला सेक्टर लाई करता है और ये एक माउंटेन पास है at the altitude of 5 kilometre. Recent जो स्टैंड ऑफ हुआ है उसका इम्प्लीकेशन क्या होगा, उसका इफेक्ट क्या होगा? तो एक इफेक्ट ये है कि इससे ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, तो इंडिया यहाँ पे है, चाइना यहाँ पे है, दोनों कंट्री ने अपने आर्मी को, अपने एसेट को यहाँ पे स्टेशन कर दिया है। तो अभी जो ये टेंशन है वो माइल्ड टेंशन है, बट अगर हम इसको एड्रेस नहीं करते हैं तो फ्यूचर में ये इंक्रीज हो सकता है, और ये जब इंक्रीज होगा तो कंट्री को अभी फोकस करना चाहिए कोविड नाइन्टीन के साथ फाइट से, लेकिन ये पूरा का पूरा अटेंशन हमारा डाइवर्ट हो रहा है, हमारा एनर्जी डाइवर्ट हो रहा है। नाउ इंडिया एंड चाइना के बॉर्डर को समझते हैं। काराकोरम रीजन से स्टार्ट होता है, आगे मैंने थोड़ा इसको साउथ में बताया था, that was my mistake. Karakoram region in Ladakh to Arunachal Pradesh. Jammu and Kashmir का रीजन, लद्दाख का रीजन, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड, ये पूरा इसका वेस्टर्न सेक्टर है एलएसी का। सिक्किम इसका मिडल सेक्टर है एंड अरुणाचल प्रदेश इसका ईस्टर्न सेक्टर है। तो एलएसी को आप तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, western sector that is Ladakh union territory, Himachal Pradesh and Uttarakhand, middle that is Sikkim and eastern that is Arunachal Pradesh.
Indo Tibetan border force India China border को मैन कर रहा है। काफ़ी चैलेंजिंग टास्क है because five kilometre six kilometre के ऑल्टीट्यूड पे लोकेटेड है, ग्लेशियर का वहाँ पे फॉर्मेशन है और क्लाइमेट काफ़ी हार्श है वहाँ पे। तो ITBP का फुल फॉर्म है Indo Tibetan border police force, ministry of home affairs के अंदर आता है। अ, इंडिया में तीन तरीके के फोर्सेस हैं। एक फोर्सेस है मिलिट्री, दूसरा फोर्सेस है पैरामिलिट्री एंड थर्ड फोर्सेस है पुलिस। मिलिट्री फोर्सेस आता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर, पैरामिलिट्री फोर्सेस आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर। तो मिलिट्री फोर्सेस के अंदर क्या है, एयरफोर्स है, आर्मी है, नेवी है। पैरामिलिट्री फोर्स के अंदर सीआरपीएफ है, सीआईएसएफ है, इंडो टिबेटियन बॉर्डर फोर्स है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, तो वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आएगा। एंड पुलिस स्टेट गवर्नमेंट के अंदर होती है, तो इसको आप याद रखना। तो इंडो टिबेटियन बॉर्डर फोर्स वो एक पैरामिलिट्री फोर्स है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है। इसको हम डिप्लॉय करते हैं इंडो चाइना बॉर्डर, तो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है और कह सकते हो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है, that is the Karakoram pass in Ladakh, and सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है झाचेपला इन अरुणाचल प्रदेश। 3488 किलोमीटर का इंडो चाइना बॉर्डर है। 24 अक्टूबर 1962 को हमने रेज किया था इसको, और ये माउंटेन स्पेशलाइज्ड फोर्स है। इसके ऑफिसर्स, इसके जवान्स, they are professionally trained to be mountaineers and skiers. What is the reason to, uh, what is the reason of recent standoff? First, Pangong lake के आजू-बाजू India road construction project plan कर रहा था, तो चाइना इसको अपोज कर रहा है। वो कह रहा है कि नहीं, आप इस रोड कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को कैरी ऑन नहीं कर सकते हैं। तो इंडिया ने कहा कि क्यों नहीं हम कैरी ऑन कर सकते हैं, क्योंकि आपने भी तो ऐसा कुछ किया है on your side of LAC, on your side of Pangong lake. तो चाइना ने हमें अपोज कर रहा है क्योंकि चाइना को ऐसा डर है कि मे बी हम ये इंफ्रास्ट्रक्चर अगर क्रिएट करते हैं तो हमारे लिए ईजी होगा अपने ट्रूप्स को मोबिलाइज करना। प्रेजेंटली इंडिया और चाइना के बीच में ट्रस्ट डेफिसिट है। रीज़न, पाकिस्तान को China military and diplomatic support दे रहा है एंड पाकिस्तान इंडिया का आर्च राइवल है, इंडिया के लिए सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। इवन फेक NEWS के थ्रू इंडिया के कम्युनिटीज़ के बीच में हेट्रेड भी पाकिस्तान स्प्रेड करता है। अरुणाचल प्रदेश एंड लद्दाख में कंटेस्टिंग क्लेम है, कुछ एरिया है, कुछ टेरिटरी है जिसको चाइना भी क्लेम कर रहा है, इंडिया भी क्लेम कर रहा है। और चाइना के अंदर नेशनलिज्म को राइज करने के लिए भी ये स्टैंड ऑफ हो सकता है। बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थियरी आई है तो उसमें एक कहा गया कि कोविड नाइन्टीन को लेके चाइना को बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया कि चाइना ने कोरोना वायरस के बहुत सारे इन्फॉर्मेशन को उसने छुपाया है या इन्फॉर्मेशन को लेके वो ट्रांसपेरेंट नहीं था। तो ऐसे रिजल्ट चाइना अपने अटेंशन को डाइवर्ट करना चाहता है और अपने पॉपुलेशन के अंदर एक नेशनलिज्म का फीलिंग लाना चाहता है। अब ये नेशनलिज्म का फीलिंग क्या है, जैसे कि सपोज इंडिया के अंदर डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी है, कुछ गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करती है, कुछ गवर्नमेंट को सपोर्ट करती है, या डिफरेंट से प्रेशर ग्रुप है, इंटरेस्ट ग्रुप है, बट जब इंडिया के ऊपर कोई प्रॉब्लम आएगा तो सारे लोग यूनाइटेड हो जाते हैं। तो that is nationalism कि your country interest is supreme. अभी आप चाइना को देखो, इंडिया के साथ उसका स्टैंड ऑफ चल रहा है, ताइवान के अंदर उसने एक स्टेटमेंट इशू किया है, हांगकांग के रिलेटेड उसने एक स्टेटमेंट इशू किया है। तो ये अपने सिटीजन के अंदर नेशनलिज्म नेशनलिज्म इंस्टिल करने के लिए है। क्या ये टाइमिंग गलत है ये स्टैंड ऑफ का? यस, गलत है। चाइना अभी इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म सफ़र कर रहा है because of alleged handling of corona virus. US के अंदर जो ट्रंप उसके उनके प्रेसिडेंट हैं वो रोज चाइना को कहते हैं कि चाइना ने हमसे इंफॉर्मेशन छुपाया जिसकी वजह से कोरोना वायरस स्प्रेड हुआ। तो चाइना को इंटरनली इन्वेस्टिगेशन कर, करके and they should come clean on this thing rather than going for some adventure और misadventure. Because of COVID nineteen China का ECONOMY सफ़र हुआ था नेगेटिव वे में एंड चाइना भी स्ट्रगल कर रहा है अपनी ECONOMY को स्टार्ट करने के, के लिए। तो instead of focusing on fight against corona virus और हेल्थ इमरजेंसी और इकोनॉमिक डाउनफॉल, चाइना ऐसे मिसएडवेंचर में पार्टिसिपेट कर रहा है। India is in the middle of COVID nineteen pandemic. अभी भी केसेस इंडिया में इंक्रीज हो रहे हैं। जब मैं वीडियो बना रहा था तो उसके एक दिन पहले इंडिया में अप्रॉक्सीमेटली सिक्स थाउजेंड नए केसेस आए थे, तो that itself is a record. तो we are in the middle of COVID nineteen pandemic and we should avoid situation like this. There is a possibility of economic slow down. Expert ऐसा कहते हैं कि इंडियन ECONOMY के अंदर स्लो डाउन होगा, even it can go to minus six percentage also. So in this situation, uh, this thing is not uh, necessary, this thing is not a priority, and if there is any problem also then we should solve by dialogue. There is no point of uh, uh, escalating this standoff. India और चाइना के बीच में कंसर्न क्या है? चाइना क्लेम करता है अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख के टेरिटरी को। इंडिया कहता है कि नहीं, ये हमारा सोवरेन सोवरेनिटी के ऊपर अटैक है, ये हमारा पोर्शन है, हम चाइना को नहीं देंगे। चाइना पाकिस्तान को सपोर्ट करता है जो इंडिया का आर्च राइवल है, इंडिया के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट करता है, स्पेशली सिक्योरिटी प्रॉब्लम। चाइना पाकिस्तान को मिलिट्रीली सपोर्ट कर रहा है, उसके अंदर न्यूक्लियर वेपन डेवलप करने के लिए पाकिस्तान को हेल्प कर रहा है, इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहा है, इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है। एंड वर्ल्ड लेवल पे अगर हम कहीं पे पाकिस्तान को क्रिटिसाइज करते हैं या अकाउंटेबल होल्ड करते हैं, चाइना उसको बचाता है। अगर आपको पता है तो टेररिज्म को लेके एवरी एवरी टाइम चाइना पाकिस्तान को बचाता है वर्ल्ड लेवल पे। मौलाना मसूद अजहर को इंडिया ने वर्ल्ड लेवल पे ट्राई किया था कि उसको हम इंडिविजुअल टेररिस्ट की तरह डिक्लेयर करें, बट चाइना ने बार बार उसको बचाया था पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए। टिबेट रीजन के अंदर वाटर रिसोर्सेज है, that is Brahmaputra. Brahmaputra water को वाटर के शेयरिंग को लेकर डिस्प्यूट है इंडिया और चाइना के बीच में। China rail infrastructure, road infrastructure, military infrastructure develop कर रहा है और उसको लेके भी इंडिया को कंसर्न है टिबेट रीजन में, क्योंकि इंडिया का ऐसा इंडिया का ऐसा एलिगेशन है कि इनकेस अगर इंडिया चाइना के बीच में प्रॉब्लम एस्केलेट होता है तो चाइना अपने फोर्सेस को इवन वहाँ पे मोबिलाइज भी कर सकता है। अरुणाचल प्रदेश से, जम्मू एंड कश्मीर से, लद्दाख से, सिक्किम से कोई चाइना में जाता है तो चाइना उसको स्टेपल वीज़ा इशू करता है। अब ये स्टेपल वीज़ा का कंसेप्ट क्या है? सपोज करो आप अभी इंडिया में रह रहे हैं तो आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है एंड अगर आपको चाइना में एंटर होना है तो चाइना का वीज़ा लेना पड़ेगा। ये वीज़ा आपको कैसे मिलता है? आपके पासपोर्ट के ऊपर चाइनीज इमिग्रेशन डिपार्टमेंट स्टैंप लगाएगा and then you can go in China. तो visa means official permission that you can enter another country. But आप इंडियन हैं बट अरुणाचल प्रदेश के रेसिडेंट है या अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपने कभी सर्व किया है, से ऐसे आर्मी में या किसी पैरामिलिट्री में, या फिर जम्मू एंड कश्मीर में, लद्दाख में आपने सर्व किया है, तो चाइना का ऐसा कहना है कि जम्मू एंड कश्मीर तो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख चाइना का ही पार्ट है। तो if you want to move from China to China means आपको लद्दाख से आ, से चाइना के किसी सिटी बीजिंग में जाना है, तो why you need visa? Because Ladakh is also part of China, Beijing is also part of China. तो चाइना इंडियन पासपोर्ट को रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है। जो लोग लद्दाख से, अरुणाचल प्रदेश से, जे एंड के से होते हैं, तो वो क्या करता है कि इंडियन पासपोर्ट के ऊपर एक वीज़ा को स्टेपल कर देता है, which means you have to, वो इंडियन पासपोर्ट को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा तो उसके ऊपर वीज़ा का स्टैंप नहीं मारा, और ये इस स्टेपल पेपर को लेके आप चाइना में जा सकते हैं। तो जो डिस्प्यूटेड टेरिटरी होता है उसके लिए कंट्रीज स्टेपल वीज़ा यूज़ करती है। इंडिया और चाइना के बीच में ट्रेड इम्बैलेंस है। अगर चाइना से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का हम देखें तो चाइना से अप्रॉक्सीमेटली से हम अगर डॉलर हंड्रेड का इंपोर्ट करते हैं तो मे बी डॉलर फोर्टी का हम एक्सपोर्ट करते हैं। तो our import from China is much more larger, much more greater than export.
जो ट्रेड इम्बैलेंस क्रिएट करता है। लीडरशिप ऑफ एशिया के लिए भी इंडिया और चाइना के बीच में एक कंपटीशन है, इसलिए दोनों अपने रीजनल इन्फ्लुएंस को इंक्रीज करने का ट्राई करते हैं। Common क्या है इंडिया और चाइना के बीच में? एक पॉपुलेशन है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट पॉपुलस कंट्री चाइना है, सेकेंड लार्जेस्ट है इंडिया है। इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है, air pollution, water bodies pollution, उससे चाइना भी सफ़र कर रहा है, इंडिया भी सफ़र कर रहा है। Social economic inequality in China as well as India. Islamic terrorism and separatism से कश्मीर के अंदर भी हम इस्लामिक टेररिज्म एंड सेपरेटिज्म से सफ़र कर रहे हैं। उसी तरीके से चाइना का जिनजियांग रीजन, दिस रीजन ये भी सफ़र कर रहा है। यहाँ पे यूगुर रिबेल हैं, वो सेपरेटिस्ट मूवमेंट चलाते हैं और चाइना से अलग होना चाहते हैं। इंडिया और चाइना जी ट्वेंटी में, ब्रिक्स में, एस सी ओ में वो एक साथ हैं। क्लाइमेट चेंज को लेके, ट्रेड को लेके, ग्लोबल गवर्नेंस को लेके इन I am F, world bank में, यूनाइटेड नेशन में इंडिया और चाइना का सिमिलर व्यू है। नाउ Conflict कहाँ पे है इंडिया और चाइना के बीच में? फर्स्ट Conflict है इंडिया एंड चाइना दोनों अपने रीजनल स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को इंक्रीज करना चाहते हैं, एक्सपांड करना चाहते हैं। इंडिया एशियान के साथ एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है। इंडिया एक साउथ एशियन कंट्री है, एशियान के अंदर पार्टिसिपेट करके अपने आप को एक्सपांड कर रहा है in South East Asia. India SCO का एक्टिव मेंबर बन के अपने आप को सेंट्रल एशिया में एक्सपांड कर रहा है। चाइना सार्क में एक्टिवली एंटर होना चाहता है ताकि साउथ एशिया को इन्फ्लुएंस कर पाए। Indian Ocean Realm for Advance Regional Corporation, उसके थ्रू इंडियन ओशन में एंटर होना चाहता है। BIMSTEC, that is Bay of Bengal multi sectoral technical and economic cooperation, उसके थ्रू वो बे ऑफ बंगाल में इन्फ्लुएंस करना चाहता है। एंड चाइना का एम्बिशियस प्रोजेक्ट है that is B R I, Belt and Road Initiative, उसके through China East, South East, South West, Central Asia को इन्फ्लुएंस कर सकता है, अपने आप को एक्सपांड कर सकता है। Central Eastern and Western Europe के अंदर एंटर हो सकता है, अफ्रीका एंड ऑस्ट्रेलिया के अंदर एंटर हो सकता है। तो चाइना एंड इंडिया दोनों ट्राई करते हैं अपने रीजनल स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को इंक्रीज कर पाएँ। ये कंट्री को डेप्ट देके, कंट्री के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करके, कंट्री के अंदर मिलिट्री सपोर्ट करके वो करते हैं। इंडिया मिलिट्री सपोर्ट नहीं करता, बट इंफ्रास्ट्रक्चर में या कंट्री को पैसे देके इन्फ्लुएंस करता है। इंडिया और चाइना के बीच में कंपटीशन है एनर्जी को लेके। इंडिया और चाइना डेवलपिंग नेशन है, एनर्जी का one of the largest consumer है। तो गल्फ रीजन में पेट्रोलियम और नेचुरल गैस को लेके दोनों के बीच में कंपटीशन है। सेंट्रल एशिया के अंदर natural gas and nuclear fuel को लेके और न्यूक्लियर रिसोर्सेज को लेके कंपटीशन है।
अभी कोविड नाइन्टीन को लेके चाइना को कैसे क्रिटिसाइज किया गया कि कोरोना वायरस रिलेटेड बहुत सारा इंफॉर्मेशन चाइना ने हाइड किया था, China was not transparent in dealing with that information. तो बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो है वो अब चाइना से निकलना चाहती है because they don't find China as a reliable partner. तो इंडिया उनको अट्रैक्ट करने के लिए इंडिया लेबर रिफॉर्म कर रहा है, अपने अंदर इकोनॉमिक रिफॉर्म कर रहा है। So India and China are competing with each other for investment and for gaining manufacturing industry. Resources के लिए इंडिया एंड चाइना compete कर रहा है इन अफ्रीका में। India and China, they are also competing with each other for market of a developed country and developing nation. So this is a conflict between India and China. They want to expand their regional sphere of, sphere of influence and they are competing with each other in one way or other. Now, how the problem of India and China can be solved? Resolution क्या है इसका? फर्स्ट, इंडिया को आप डेवलप करो। जिस तरीके से इंडिविजुअल बिहेव करता है, कंट्री भी उसी तरीके से बिहेव करता है। सपोज करो कि आप अभी इकोनॉमिकली अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो what will be your relative outlook towards you? आपके रिलेटिव आपको इग्नोर करेंगे, किसी भी सोशल ओकेशन में आपको देखेंगे तो they will ignore you. But suppose you are doing very good, आप इकोनॉमिकली बहुत अच्छे हैं, then everybody will come towards you. तो सेम वे में हमें इंडिया को डेवलप करना चाहिए, हमें जीडीपी ग्रोथ पे ध्यान देना चाहिए कि इंडिया डेवलप होगा, इंडिया का मार्केट मैच्योर होगा, तो देन चाइना कभी भी ऐसा मिस एडवेंचर नहीं कर पाएगा। अगर हम अपने आप को ही डेवलप नहीं करेंगे तो देन चाइना इकोनॉमिकली और मिलिटरीली, अ, हम, हमारे साथ Conflict में आ सकता है। हमें अपने मिलिट्री का मॉडर्नाइजेशन करना चाहिए सो that ये चाइना के लिए ऐसे डिटरेंस की तरह एक्ट करे। अगर इनके चाइना कुछ सोचता भी है कि इंडिया के साथ हम कुछ मिस एडवेंचर करेंगे तो our military should be well equipped to give very good answer to China. India China को लेके बॉर्डर का डिस्प्यूट है, मेजर डिस्प्यूट है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वो एक टेम्पररी बॉर्डर है, कहीं पे ये लाइन मार्क नहीं किया हुआ है। जैसे ऐसा कहा गया है कि सपोज ये रिवर जा रही है तो उसका ईस्टर्न साइड चाइना है, वेस्टर्न साइड इंडिया है, ये फॉरेस्ट है उसका eastern side China, western side India, तो जिसको लेके काफ़ी कंफ्यूजन होता है वहाँ पे जो सिक्योरिटी फोर्सेस, अ, इसको पेट्रोल करते हैं, इसको मैन करते हैं। तो बॉर्डर को हमें प्रॉपर वे में डिमार्केट करना चाहिए। अगर हम डिमार्केट नहीं कर पाते हैं तो हमें स्टेटस को मेंटेन करना चाहिए। ठीक है, अ, अभी तक यही, अभी यही सिचुएशन रहेगा, हम एक अपने दूसरी चीज़ों पे कंसंट्रेट करते हैं, कोई Conflict नहीं है हमारे बीच में। इंडिया को दूसरे कंट्री के साथ कोऑर्डिनेट करना चाहिए जिसका चाइना के साथ डिस्प्यूट है। चाइना का ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया के साथ डिस्प्यूट है, चाइना का ऑलमोस्ट सारे कंट्री के साथ डिस्प्यूट है। It has dispute with Bhutan, it has dispute with, uh, Vietnam, Japan, South Korea, सबके साथ चाइना का डिस्प्यूट है। प्लस हांगकांग एंड ताइवान को लेके भी, uh, चाइना, uh, चाइना एंड इन दो रीजन के बीच में Conflict है। तो इंडिया को उस कंट्री के साथ कोऑर्डिनेट करना चाहिए, कोलैबोरेट करना चाहिए जिसका चाइना के साथ डिस्प्यूट है, तो जिसके थ्रू हम चाइना को कलेक्टिवली प्रेशराइज कर पाएंगे। और चाइना क्या करता है कि पाकिस्तान को, नेपाल को, म्यांमार को, उसको इंडिया के अगेंस्ट यूज़ करता है। जैसे पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान का डिस्प्यूट है, नेपाल, नेपाल ने अभी अपना नया ऑफिशियल मैप रिलीज़ किया है और उसके अंदर काला पानी उत्तराखंड का एक रीजन है उसको अपने मैप के अंदर इंक्लूड किया है। सिमिलर वे में म्यांमार के साथ इंडिया का डिस्प्यूट है, तो इंडिया को ये तीनों कंट्री के साथ अपना डिस्प्यूट सॉल्व करना चाहिए सो that China को अपॉर्चुनिटी ही ना मिले कि इन कंट्री के साथ मिलके इंडिया को परेशान किया जाए। So this is all about India China relation. इस लेक्चर को रिलेटेड कुछ अगर डाउट है, कुछ सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बता सकते हैं। लेक्चर को हम कंक्लूड करते हैं। Thank you and good day.